चलिए इस वीडियो में एक और क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है। और ये क्वेश्चंस भी आपको काफ़ी बड़ा दिख रहा होगा, लेकिन बहुत ही ये क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अभी तक में, ठीक है। ये देखिए <clears throat> इसमें क्या कह रहा है, थोड़ा ध्यान से समझिएगा। ये क्वेश्चंस में जो एंगल ऑफ एलिवेशन है कुछ डिफरेंट टाइप से दिया हुआ है, ठीक है। तो द एंगल ऑफ एलिवेशन, ठीक है, of the top of a tower, किसी टावर का एंगल ऑफ एलिवेशन, ठीक है, टावर के टॉप का एंगल ऑफ एलिवेशन। तो जैसे मान लीजिए यहाँ पे एक टावर है, ये एक टावर है, अगर टावर का नेम हम ए भी कर ले तो इस टावर का टॉप ए हो गया, पॉइंट ए। तो इस टॉप से two points on the ground at distance a metre, देखिए ये जो है ए मीटर डिस्टेंस है और साथ ही साथ b metre from the base of the tower, मतलब आपको टावर के बेस से ए मीटर पे और टावर के बेस से b मीटर पे दो पॉइंट है, है ना। <clears throat> क्या है कि फ्रॉम द आपको एंगल ऑफ एलिवेशन कहाँ कहाँ बन रहा है, दो पॉइंट है, आ, दो पॉइंट ग्राउंड पे है, कहाँ पे, तो दो पॉइंट कहाँ से, तो उसके बेस से, बेस से एक पॉइंट है आपको कितने पे, जैसे कि मान लीजिए ये, ये इसका हॉरिजॉन्टल लाइन हो गया, तो एक पॉइंट यहाँ पे मान ले, ले लेते हैं, मान लीजिए इस पॉइंट को सी ले लेते हैं, एक पॉइंट इसको नेमिंग कर लेते हैं, इसका नाम डी ले लेते हैं, ठीक है। तो इन दोनों पॉइंट पे आपको एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है। तो सपोज ये पॉइंट सी जो है यहाँ से यहाँ तक में ए, ए मीटर का है, कहाँ से, देखिए दोनों ही जो है बेस से ए मीटर पे और ये वाला पॉइंट बेस से b मीटर पे, ऐसा ले सकते हैं, ठीक है, ओके। अब देखिए जैसे यहाँ पे क्या करा, फिर से एक बार पढ़ते हैं क्वेश्चंस को। The angle of elevation of the top of the tower from the two points on the ground at a distance a metre, एक पॉइंट देखिए a metre and b metre from the base, base से ए मीटर, ठीक है, तो बेस से, बेस से ए मीटर पे पॉइंट सी हो गया, यहाँ पे दे दिए हैं, पूरा लाइन दिखा है। बेस से b मीटर पे पॉइंट डी हो गया, इन दोनों पॉइंट पे एंगल ऑफ एलिवेशन बनेगा, ठीक है। अब एंगल ऑफ एलिवेशन कितना है थोड़ा आगे पढ़ते हैं, और करें in the same straight line, तो वही सेम स्ट्रेट लाइन तो कर ही दिया हम। एंगल ऑफ एलिवेशन जो है वो क्या है, angle of elevation are complementary. देखिए एंगल ऑफ एलिवेशन जो दोनों जगह जो बन रहा है ना वो complementary है। complementary मतलब एंगल चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन इन दोनों एंगल का सम 90 होगा। दोनों जगह जो दोनों जगह जो angle of element angle of elevation बनेगा ना उसका सम क्या होगा, 90 होगा। तो देखिए इसको पहले ज्वाइन कर लेते हैं, ओके। तो इसको अगर हम ज्वाइन कर ले यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है, एक एंगल ऑफ एलिवेशन ये हो गया, एक ये हो गया, इन दोनों, ये दोनों एंगल complementary है, तो एक को अगर हम थीटा मान लें तो दूसरे को क्या मानना पड़ेगा हमको, 90 माइनस थीटा। क्यों? क्योंकि इन दोनों को सम करिएगा तो 90 होगा ना, तब ना complementary होगा। तो एक को थीटा तो दूसरे को 90 माइनस थीटा, इसको, इसको थीटा मानिएगा तो इसको 90 माइनस थीटा, किसी को भी आप मान करके बना सकते हैं क्वेश्चन। क्लियर, फिगर बन गया। इसके बाद आपका क्वेश्चन कंप्लीट। उसके बाद क्या रहा है, find the height of the tower is root A B metre, ये इसका जो हाइट ए बी है, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारा कुछ जो लिखने वाला होता है विध व्यवहार, उसको आप थोड़ा सा कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे कि let A B be the tower whose height is H metre, जिसका हाइट क्या है आपको एच है। वैसे यहाँ मीटर की बात किया गया तो एच मीटर कर सकते हैं, जिसका हाइट हमने एच मीटर मान लिया, ठीक है। तो फाइनली हमको प्रूव क्या करना है, H is equal to root A B, ठीक है, H is equal to root A B. बहुत ही सिंपल, इससे सिंपल समझिए कोई क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। ये चीजें हो गया। अब देखिए चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। आपको इस इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का हम दो तरीका बताएंगे, दोनों में से आपको जैसे जो सुविधा हो उसको यूज कर लीजिएगा, ठीक है। From triangle A B C, बड़ा वाला ट्रायंगल ले लेते हैं। From triangle A B C, देखिए राइट ट्रायंगल लिखिएगा तो और अच्छी बात रहेगा। From right triangle A B C, तो इसमें अगर टेन थीटा लगाते हैं, क्या है ना कि हमको बेस और परपेंडिकुलर की बात करना है तो टेन थीटा का यूज करेंगे। तो tan theta is equal to आपको परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर हो गया एच, ठीक है, परपेंडिकुलर क्या हो गया एच हो गया, और इसका बेस देखिए बड़ा वाला ट्रायंगल का बेस पूरा यहाँ से यहाँ तक मतलब ए, ए यूनिट का है, ए हो गया। तो देखिए टेन थीटा का वैल्यू ये हो गया, ठीक है। इसको ऐसे, इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लीजिए, क्लियर। अब फ्रॉम ट्रायंगल ये छोटा वाला A B D, from triangle A B D, इस ट्रायंगल में देखिए, इस ट्रायंगल में अगर आप nine tan ninety minus theta लगाते हैं, एंगल का वैल्यू तो नाइन्टी माइनस थीटा होगा ना, tan ninety minus theta is equal to, तो आप देखिए यहाँ पे भी आपको हाइट के जगह क्या, परपेंडिकुलर के जगह 90 एंगल के सामने वाला ये वाला हो जाएगा आपको परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर के जगह हाइट देना होगा। अब बेस देखिए, ये छोटा सा ट्रायंगल में बेस का वैल्यू बी है, है ना, तो स्मॉल बी दे दीजिए। देखिए बी फॉर बेस भी होता है, लेकिन यहाँ बेस में जो वैल्यू है ना वो बी मीटर का है, ठीक है, तो बी दे दीजिए। अब देखिए थोड़ा सा इसको अगर आप चेंज करते हैं तो टेन नाइन्टी माइनस थीटा कितना हो जाएगा, ये कॉट थीटा होता है कि नहीं होता, tan ninety minus theta cot theta is equal to हो गया एच बाई बी। देखिए इसको इक्वेशन सेकंड मान लीजिए, आप चाहे ना तो यहाँ पे यहाँ से दो चीजें कर सकते हैं। देखिए यहाँ से अगर आप इस कॉट को टेन में बदल दीजिएगा तो दोनों में टेन थीटा के इक्वल हो जाएगा, L H S R H S equal हो जाएगा। तो ये चीजें तो आपको आता ही है, एक नया चीज आपको यहाँ पे बता देते हैं। देखिए क्या है ना कि आप जानते हैं कि टेन थीटा और गुने कॉट थीटा, टेन थीटा और कॉट थीटा का प्रोडक्ट रिलेशन में ये दोनों एक दूसरे का रेसिप्रोकल है, तो इसका वैल्यू कितना होता है, वन होता है। Tan theta into cot theta one होता है, ठीक है। देखिए तो जैसे कि हम इक्वेशन में एल एच एस जो उसका कोरस्पॉन्डिंग साइड्स होता है, तो कोरस्पॉन्डिंग साइड को ऐड करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं और डिवाइड भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी तक आप ऐड, सब्ट्रैक्ट और डिवाइड किए हैं, मल्टीप्लाई वाला शायद कभी यूज किए होइएगा। तो चलिए यहाँ पे मल्टीप्लाई करने का मौका मिल रहा है, फर्स्ट टाइम करिए, बहुत ही अच्छा चीज़ है। तो यहाँ लिखेंगे ऑन मल्टीप्लाइंग, ठीक है, on multiplying on multiplying corresponding, ठीक है, corresponding sides of equation equation first and second, clear. तो L H S L H S को मल्टीप्लाई करते हैं तो इधर है tan theta into cot theta, multiply कर दिया, इज इक्वल टू इसका इसका एल एच एस हो गया, इसका आर एच एस हो गया, सॉरी आर एच एस है एच बाई ए इंटू इसका आर एच एस हो गया एच बाई बी। देखिए tan theta into cot theta one हो जाएगा, one is equal to h square by A B. Cross multiplication जो करिएगा इसको, ठीक है, तो क्या हो जाएगा इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मल्टीप्लिकेशन में h square is equal to A B, h square is equal to A B, A B होगा ना, तो यहां से इंप्लाइज करेगा h is equal to under root A B, under root A B यही तो लाना था, एच बराबर अंडर रूट ए बी निकल गया ना, कितना सिंपल है, बातों बातों में क्वेश्चन खत्म हो गया। ओके, होप कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। Thank you.